नमस्कार दोस्तों, आपका अभ्युदय सिविल्स एकेडमी में स्वागत है। अपना RAS का पेपर फोर का जो पेपर फोर general hindi का है, वह हम हमारे इस वाले टाइम स्लॉट में तैयारी कर रहे हैं और तैयारी कर ही रहे हैं, साथ साथ उसका अभ्यास भी हम प्रॉपर तरीके से कर रहे हैं। टारगेट हम 140 प्लस का लेके चल रहे हैं। इंग्लिश का अलग से रहेगा, इंग्लिश का आपको ऐप के माध्यम से मिल जाएगा और यदि इसमें यूट्यूब पर भी इंग्लिश का पार्ट स्टार्ट होगा तो उसकी भी आपको उपलब्धि साथ में मिल जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। RAS की तैयारी कर रहे हो तो भैया ये बुक ले ही आना। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को बड़ा साइंटिफिकली अपन ने विभाजन कर रखा है और ये जो विभाजन राजस्थान में सबसे पहले करने वाले ही अपन है। 2013 में अपन ने बुक निकाल दी थी और उस बुक के विभाजन की वजह से मेरा उस समय नौकरी करते करते इजीली प्री भी निकल गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज हम करेंगे व्यंजन संधि। इससे पहले संधि का हमने स्वर संधि के सभी भाग कर लिए थे और उसके जितने भी क्लासिक एग्जाम्पल्स बनते थे वो सारे क्लासिक एग्जाम्पल्स हमने किए थे। व्यंजन संधि इसमें कुछ रूल्स हैं, उन पर थोड़ा सा विशेष ध्यान देंगे। बारह रूल्स इसमें ऑलमोस्ट आते हैं, तो बारह रूल्स को एक बार आप देख लेंगे तो मोर और लेस आपका 99% कवरेज हो जाएगा कि संधि में कोई शब्द आएगा तो उसको पकड़ना आप सीख जाओगे। तीसरी बात, हमारा अभ्यास का क्रम क्या रहता है, एक बार हम बेसिक थ्योरी समझ लेते हैं। थ्योरी के बाद अभ्यास के लिए मैं आपको कुछ अच्छे शब्द देता हूँ संधि करने के लिए। आपको क्या करना है, पॉज करना है और पॉज करने के बाद एक पेपर पेन कॉपी साथ लेके बैठते हैं तो भैया हाथ से एक बार अभ्यास करना ही पड़ेगा। ये इट्स लाइक मतलब एक गणित है ये, हाँ गणित है ये आपकी संधि जो है। चलिए इसका सेकंड और इम्पोर्टेंट पार्ट स्टार्ट करते हैं, व्यंजन संधि। सीधे नियम लिख दिए भैया ने। क्या होती है व्यंजन संधि? जैसे आपने संधि देखे थे, संधि विच्छेद हमने किए थे, धन में एक पार्ट तो ये था, एक पार्ट ये था, ठीक है। अब स्वर में तो हमने देखा था ये भी स्वर था, ये भी स्वर था। अगर ये वाला स्वर है और ये वाला व्यंजन है तो ये हमारी क्या कहलाएगी, व्यंजन संधि कहलाएगी। मतलब दोनों भाग में से कोई सा भी एक भाग व्यंजन का या दोनों भाग आगे हम देखेंगे व्यंजन के आएंगे तो क्या कहलाएगा, वह वह व्यंजन संधि कहलाएगी। स्पष्ट है? व्यंजन के साथ या तो स्वर आ जाए या व्यंजन आ जाए तो ये आपकी क्या कहलाएगी, व्यंजन संधि कहलाती है। मतलब कि व्यंजन के बाद व्यंजन या स्वर के बाद व्यंजन या स्वर या व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन या स्वर के बाद व्यंजन के मेल को हम क्या कहते हैं, व्यंजन संधि कहते हैं। क्लियर है?
चलिए उदाहरण देखेंगे तो आपको और भी बहुत सारी बातें धीरे धीरे स्पष्ट होती चली जाएगी। अब इसमें मित्र देखो, जैसे मैंने आपको गणित कही थी ना, गणित है तो व्यंजन संधि कुछ नियम है, उन नियमों को समझ लो आप और अभ्यास कर लो मेरे साथ, तो व्यंजन संधि अपनी क्लियर हो जाएगी, मतलब क्लियर इन द सेंस समझ में आ जाएगी। चलिए नियम पहला देखते हैं। पहला नियम कह रहा है वर्ग के प्रथम वर्ग का तीसरे वर्ग में बदलना। देखो होगा क्या आपके, ये जो है आपके वर्ग का कचट तब हमने वर्ग पुराने लेक्चर्स में देखा है। स्टार्टिंग वाले जो पहला है व्याकरण और हिंदी के बारे में हमने कुछ बेसिक समझ विकसित करी थी, उस लेक्चर में भी हमने वर्णमाला के बारे में बड़े प्यारे तरीके से समझा है। तो जो भी नए विद्यार्थी हैं एक बार वह सेशन जरूर देख लेना। तो एक कचट तप करके हमने बनाया था, क वर्ग, हाँ, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, इन वर्गों के जैसे क ख ग घ ण, क आपका पहला हो गया वर्ग और ख दूसरा हो गया, क ख ग तीसरा हो गया, और इसी तरह इसमें ये जो क है प्रथम वर्ण का तीसरे वर्ग में परिवर्तन हो रहा है, क ख ग घ, ण वर्ग आगे देखेंगे, क्या क वर्ग का ण भी आगे देखेंगे। तो पहला वाला किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ग में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन ये कब कन्वर्ट हो जाएगा वो आपको देखना है, उसके लिए नियम और देख लो। वर्ग का प्रथम वर्ण, क्या वर्ग का प्रथम वर्ण के बाद यदि कोई स्वर हो, यर लव हो, या किसी वर्ग का तीसरा या चौथा वर्ण हो, क्या तीसरा या चौथा वर्ण हो, तो यह किसमें परिवर्तित हो जाएगा, यह क तीसरे वर्ग में परिवर्तित हो जाएगा। वर्ण जो भी पहला वर्ण है वह अपने वर्ग वर्ग के तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा। कैसे, अब एग्जाम्पल देखोगे तब आपको ये समझ में आएगा। क्या मित्र, एग्जाम्पल देखोगे तब आपको समझ में आएगा। ये एग्जाम्पल देखते हैं, ये वागीश गलत लिखा है, इसको ठीक कर लेंगे अभी, है ना। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल एक बार थोड़ा सा बता देता हूँ, उसके बाद ध्यान करना, ठीक है। क्या है, वागीश, वागीश, क्या वागीश, क्या ये सही है क्या? शब्द संधि में मैंने कई बार ये शब्द दिया तो हर बार इसको भैया बालक गलत लिख के भेज देता है, क्या गलत लिख के भेज देता है। चलो समझते हैं, पहला एक बार मैं आपको समझाता हूं, फिर आप कर लेना रोक के आराम से। वाक धनगीश, यही कर दूं, वाक धनदीश बन रहा है क्या? क्या इसका अर्थ आपको निकल के आ रहा है और इसका कोई अर्थ निकल के आ रहा है क्या? वागीश में गीश तो आपने कभी सुना ही नहीं होगा, ठीक कर लेना इसका। क्या आएगा, ईश आएगा, वाक धन ईश। अब सुनो मेरी बात, मैंने क्या बोला था, वर्ग का प्रथम वर्ण, हाँ, अगर उसके धन के आगे जो वर्ण या तो क्या हो, नियम क्या है, या तो वह स्वर हो, दूसरा मैंने क्या बोला था, य र ल व हो, या य य, र, ल, व, या य, र, ल, व, ह हो, या किसी वर्ग का तीसरा और चौथा क्या हो, वर्ण हो, तीसरा या चौथा वर्ण हो, तो जो ये पहला वर्ण है ये किसमें परिवर्तित हो जाएगा मित्र? ये अपने क ख ग तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा। हाँ चलो देखो, इस कंडीशन में देखता हूं ये ई है, क्या है? स्वर है। इससे पहले क्या है? क है, क है, मतलब हमारा फॉर्मूला बन गया, वर्ग का प्रथम वर्ण है, क वर्ग है ना, ये कचट तप है ना जो मित्र, ये आपके इस वर्ग के प्रथम वर्ण गिने जाते हैं। तो प्रथम वर्ण है ना ये क, हाँ प्रथम वर्ण मिल गया साहब। प्रथम वर्ण के आगे क्या है? प्रथम वर्ण के आगे स्वर्ग है, स्वर है, तो हमने देख लिया हाँ भाई स्वर है। एक हमारी जो रूल की पहली इसमें शर्त है वो पूरी हो रही है। अगर ये पहला स्वर होगा तो किसमें परिवर्तित हो जाएगा? क, क आपका ग में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, चलो अब ये क है, क किसमें परिवर्तित हो जाएगा? ग में। इसके आगे क्या है? ई है, और ई ग के साथ मिलेगा तो क्या बन जाएगा? घी बन जाएगा, और ये आपका क्या बन जाएगा? वागीश बन जाएगा। परेशान मत होना, अभी एक दो और करके देखेंगे। तो ये क्या बन जाएगा? वाक धन ईश। अब देखो जगदीश, क्या है? जगदीश। क्या बोला था मैंने? कचट तप। पहला वर्ण और पहले वर्ण के बाद क्या आ रहा है? स्वर आ रहा है। तो ये भैया पहला वर्ण किसमें बदल जाएगा? अपने तीसरे वर्ण में बदल जाएगा। तो त, थ, द, त का परिवर्तन किसमें हो जाएगा? द में हो जाएगा। और द के आगे कौन सी मात्रा है? ई। तो क्या बन जाएगा? दी। और ये आगे अपना आगे जगदीश, क्या बन जाएगा मित्र? जगदीश। चलिए अब क्या करना है आपको? अब आपको अभ्यास करना है। अब आराम से एक बार पॉज करके जितना भी आपने जैसा भी समझा है इसको संधि विच्छेद करो और एक बार फिर अपन इसका अभ्यास साथ साथ करेंगे। चलिए चलिए दूसरा शुरू करते हैं, दिग्गज। दिग् धन गज। षडंग क्या है? षडंग।
ट किसमें बदल जाएगा? ट ठ ड, ड में बदल जाएगा। ये क्या हो जाएगा अपना? शट धन धन अंग। दिग्विजय, दिक धन विजय। तद्रूप क्या है मित्र ये? तद्रूप, तत्धन रूप। ये बृहद्रथ क्या है मित्र? बृहद्रथ, बृहत धन रथ। ये जयद्रथ, जयद्रथ का भी क्या हो जाएगा? जयत धन रथ, जयत धन रथ। अजंत, ज है, बड़ा अच्छा शब्द है, इस पे ध्यान देना। अच धन अंत, क्या बन जाएगा? अच धन अंत। क्लियर है? चलो, आजादी क्या है? आजादी, ये भी बड़ा अच्छा शब्द है। अच धन आदि, अब्ज। अच्छा, आजादी का आपको अर्थ मालूम है क्या? आजादी, आप आजादी आजादी पढ़ते हो, आजादी का अर्थ भी आपको मालूम होगा। आजादी का अर्थ मतलब होता है वह स्वर जो आजाद हो। हाँ, चलिए, अब्ज, अपधन ज, ये क्या है? अप, सर, सर पर कमल। अब्ज का मतलब होता है सर पर कमल। एक बात और ध्यान रखना, ज की यदि ज की जगह यदि द आ जाएगा तो ये क्या बन जाएगा? जल को देने वाला, मतलब बादल। दूसरा क्या है, इसमें अब्द नहीं दिया, इसमें अब्द और होना चाहिए था। एक और एग्जाम्पल, ये आपके अपधन द, अपधन द, इसका क्या बन जाता है? जल को देने वाला बादल। और ये कौन सा है अपना? अवधि है, ये आ नहीं आएगा, ये आ गलत दिया हुआ, ठीक है ना। अवधि है, धी, धी मतलब धारण करने वाला। सुबंध, प फ ब भ, तो क्या प किसमें बदल जाएगा? ब में बदल जाएगा। ऋग्वेद, ऋक धन वेद। दिगंबर, दिक धन अंबर। वाक धन दान। उत धन योग।
उत्धन घाटन। सारे बड़े प्यारे एग्जाम्पल हैं, सारे बड़े प्यारे एग्जाम्पल हैं। चलें आगे, चलिए कुछ एग्जाम्पल और हैं, इनको भी और फटाफट कर लें फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए, भगवत गीता, क्या? भगवत गीता, भगवत धन गीता, भगवत धन गीता। वाग वैभव, तो इसको आप तोड़ेंगे क्या बन जाएगा? वाक धन वैभव। पश्चातवर्ती, द, देखो द आ रहा है, ध्यान रखना है ना, द आ रहा है। आप जब जोड़ के लिखेंगे तो द त, वैसे हम बोलते हैं पश्चात पश्चात पश्चातवर्ती, अरे भैया पश्चात गलत लिखते हो, द आएगा उसमें, पश्चातवर्ती होगा वो, इस बात का विशेष ध्यान रखना। जब संधि होगा तो वो त आपका परिवर्तित हो गया, पश्चात वर्ती, ये शुद्ध है शब्द, ठीक है। जगदम्बा, जगत धन अंबा। अब देखो वैसे अपन जगत बोलते हैं ना, जब लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं? जगदम्बा लिखते हैं, तो ये बड़ा अच्छा प्यारा एग्जाम्पल है, ध्यान रखना। षडानन क्या है? षडानन, षटधन आनन। अबिंधन, ये भी बड़ा प्यारा शब्द है, कौन सा? अभिंदन। अपधन ईंधन, अपधन ईंधन, षडानन, अभिंदन, जगदम्बा, पश्चातवर्ती, ठीक है। एक है ना इसमें शब्द और होना चाहिए था, वो है नहीं क्या यार, षड्रूप करके और था, तद्रूप तो है यहाँ पे लेकिन षड्रूप नहीं है। एक और देख लो भैया, एक और देख लो। उ की मात्रा कहाँ लगा दूं? यहां लगा देता हूं। कौन सा बन गया? षड् रूप, ठीक है, षटधन रूप, क्या बन गया मित्र? षटधन रूप। ये भी बड़ा प्यारा शब्द है षड्रूप, ठीक है। चलें आगे, चलो और तो क्या था, ट ड में हो गया, रू की मात्रा नीचे लगी गई और प हो गया षड्रूप। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला नियम समझ लो, जैसे पहला नियम था ना, अब इसमें जो पहला आपका ये जो प्रथम वर्ण है वर्ग का, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ये अंतिम वर्ग में कन्वर्ट हो जाएगा।
क ख ग घ ण, तो ये वाला न हो जाएगा। च छ ज झ ण, तो ये वाला न हो जाएगा। ट ठ ड ढ ण, त थ द ध ण, तो ये वाला न होगा। प फ ब भ म, तो ये वाला म होगा। क्लियर? अब ये कन्वर्ट कैसे होगा, उसका नियम क्या है? यदि आपका जो प्रथम वर्ण है, है प्रथम वर्ण का पंचम वर्ण में बदल जाता है, आप ऐसे समझ लीजिए। और ये पंचम वर्ण में कैसे बदल जाता है, या हम इसको कहेंगे अंतिम वर्ण में बदल जाता है। क्या मित्र? अंतिम वर्ण में बदल जाता है। और मतलब जो उसका वर्ण होता है उसी में बदल जाता है ना। अब इसमें एक चीज और ध्यान रखना, वर्ग का प्रथम वर्ण के आगे यदि न और म आएगा तो क्या होगा, अपने ही वर्ण के पंचम वर्ण में बदल जाएगा। हाँ, एक एग्जाम्पल देखो, सनमति, क्या लिखा मैंने? सनमति, सतधन मति, क्या लिखा? सतधनमति। यहां पर आपका क्या है? त है। क्या? अच्छा, इसके आगे क्या है? म है। इसके आगे क्या है मित्र? म है। तो ये त किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? अपने पंचम वर्ण में कन्वर्ट हो जाएगा। पंचम वर्ण क्या हो जाएगा इसका? न हो जाएगा। पंचम वर्ण क्या हो जाएगा? म, न सॉरी। तो ये कन्वर्ट होके किसमें हो जाएगा? सनमति में बदल जाएगा। क्लियर है? किसमें बदल जाएगा? सण सणमति में मिल जाएगा। चलिए चले आगे, देख लो, वर्ग का प्रथम वर्ण ये रहा त, ये प्रथम वर्ण है वर्ग का, और उसके आगे क्या है? उसके आगे न और म है। यदि उसके आगे न और म होगा तो क्या हो जाएगा चेंज? यह जो त है अपने ही वर्ण के पंचम वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा। स्पष्ट है? एक और देख लो, शब्द सही है क्या ये? दिक्नाग, ठीक है। चले आगे, दिक्नाग कैसे करेंगे? ये क्या है? पंचम वर्ण है ना, तो क वर्ग का है पंचम वर्ण, दिक धन नाग। हमने देखा था रूल में कि वर्ग का प्रथम वर्ण क वर्ग है, प्रथम वर्ण है, ठीक है, और इसके आगे क्या है? न है। मैंने क्या बोला आपको कि न या म के अलावा, मतलब न और म होना चाहिए। यहाँ पर न है और यहाँ पर क है, प्रथम वर्ण है और उसके आगे न है या फिर म है, तो क किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ये अपने ही वर्ण के पंचम वर्ण में कन्वर्टेड हो जाएगा। ये तो ये क्या बन गया?
दिकनाग बन गया। ये क्या बन गया मित्र? दिकनाग बन गया। क्लियर है? वर्ण के, सॉरी, वर्ग के प्रथम वर्ण जो है उसके आगे यदि न और म है तो वह अपने ही वर्ण के पंचम वर्ण में या अंतिम वर्ण में बदल जाता है। क्लियर है? चलो एग्जाम्पल करेंगे, आपको बहुत सारी चीज क्लियर हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, संधि में आगे बढ़ते हैं। सन्मति और दिग्नाग हमने देख लिया था, पॉज करके अभ्यास करना ही करना है, पिक्चर की तरह बैठ के नहीं देखना है। चलो, जगन्नाथ, तन्मय, तत्प्लस में, उन्नति, उत प्लस नति, उत प्लस नायक। देखो अब यहां पर म आ गया, पहले न के उदाहरण चल रहे थे। परांग मुख, पराक धन मुख, ज्ञानात धन न, ये बड़ा प्यारा एग्जाम्पल आया। सही है ये भैया, ज्ञानात धन न, सही है। आपने यही लिखा है या कुछ और लिखा है? है मेरे मित्रों, ज्ञानात धन न, बड़ा प्यारा एग्जाम्पल है। षण मास, ट ठ ड ढ न, षट धन मास। ये सन्नारी अपने आरएस एग्जाम में भी आया हुआ है। ये न में ट ही आएगा ना मित्रों, हाँ, मिट्टी से बना हुआ, ये अपवाद है, इसमें अपवाद है तो ध्यान रखना। इसलिए मिट्टी से बना हुआ अर्थ में निकलना चाहिए, मट का कोई अर्थ नहीं निकलता। तो ये क्या होएगा? मद धन मैं, इसमें तारा लगा देना, ये अपवाद है। हाँ, अपवाद की श्रेणी में आता है ये वाला मृण में, मृद, मद धन मैं, मृद धन में, मिट्टी से बना हुआ, क्या? मिट्टी से बना हुआ, इसलिए ये मृद है, ये मृद है। अब मैं, ये भी अच्छा शब्द है, अपधन मैं, अपधन में। क्लियर है? देखो आज हमने क्या किए, दो एग्जाम, दो रूल समझे हैं, तो लोड नहीं लेने, आपको अभ्यास करना है इन दो रूलों का। बाकी अंत में हम आपको अभ्यास के बारे में, खूब अभ्यास के लिए आ, मैंने बहुत सारे संधि विच्छेद की पूरी एक सूची निकाल ली है, करीबन 200-250 बढ़िया निकाले हैं। तो जो ये पूरे हो जाएंगे उसके बाद हम अभ्यास भी करेंगे, जज के अभ्यास करेंगे। हाँ चलिए, ये दो को अच्छे से करना, समझना और पुराना वाला रिवाइज करते रहना, नहीं तो वो सब दिमाग से उड़ता चले जाएगा समय के हिसाब से। फिर आपको लगेगा यार हिंदी तो बड़ा सरल सब्जेक्ट है लेकिन इसमें मार्क्स नहीं आते। अरे भैया रिवीजन नहीं होता तो मार्क्स कहाँ से आएंगे। हनुमान चालीसा जैसे रोज पढ़ते हो याद हो जाती है ना, ऐसे भैया पढ़नी ही इसको पड़ेगी। चलिए मित्र, बहुत बहुत धन्यवाद। मन में कोई भी बात हो तो ये अपना व्हाट्सएप नंबर है double eight five two triple zero five eight five, इस पर भेज देना, चर्चा बातचीत आपकी हमसे हो जाएगी। नमस्कार।